आज मैं अबनी सारी गोल्ड फिश और गोल्डन शार्प को बड़े वाले एक्वेरियम में रिलीस कर दूँगा देखो ये टैंक थोड़ा खाली खाली लग रहा है और मेरे पापा के रहे हैं इसमें फिशला कर दालो तो मैं फिशो पर गया था लेकिन वो बन थी फिर मैंने सोचा हमारी गोल्ड फिश का टैंक थोड़ा छोटा है इनको बड़े वाले टैंक में शिफ्ट कर दिया जाए लेकिन हमारे बड़े वाले टैंक में एंजल फिश है जिनको मैंने बहुत आराम से निकाल लिया अब बारी है हमारी सारी गोल्ड फिशिस निकालने की मैंने दो तिन बारी में सारी गोल्ड फिशिस पकड़ ली अब बची है इसमें हमारी अलबाइनो गोल्डन शार जिसको पकड़ने में बहुत जादा मेहनत लगी मैंने अपनी सारी गोल्ड फिश को और अलबाइनो गोल्डन शार को इस नेट की हेल्प से पकड़ा और टैंक में रिलेस कर दिया बाकि अगर चैनल पर पहली बार आयो तो सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना